महिला को हर महीने होने वाले पीरियट्स एक प्राकर्तिक प्रक्रिया इस बात का सबूत होते हैं कि महिला मा बनने योग्य है इस दोरान साफ सफाई का धियान रखना बेहद ही जरूरी होता है महिला इसके बारे में खुल कर बात नहीं करती लेकिन कहीं लडकियों और महिलाओं को अन्यमित पीरियट्स पीरियट्स के दोरान पेट में और कमर में जादा दर जैसी कहीं और परिशानियों का सामना करना पड़ता है पीरिट से जुड़ी किसी भी तरह की परिशानी को नजर अंदास करने से महिला के स्वास्ते पर बुरा प्रभाव पढ़ सकता है इसलिए इसके बारे में लोगों को जागरुक करने के लिए हर साल 28 मई को मैनुस्ट्रल हाइजीन डे बनाया जाता है आज मैनुस्ट्रल हाइजीन डे के मौके पर हम अपनी एक्सपर्ट से जानेंगे इससे जुड़ी कुछ खास बातों के बारे में इस विशे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं आज सीनर गायनोकॉलेजिस्ट मारेंगो एशिया हॉस्पिटल से डॉक्टर गुंजन भोला डॉक्टर गुंजन आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे शो में थैंक यू गुंजन आपने मुझे हैं बिलाने के लिए और मेंस्ट्रल हाइजीन डे जो की एक हमारी गौर्वर्मेंट निशेटिव स्टार्ट किया था और इसले किया था ताकि जो यह लड़कियों को स्पेशली जो स्कूल गोइंग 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 उनके अंदर में और जो की यहां रहती है शेहरी और गाओं वाली इन सब को यह क्लेरिटी रहे कि इससे कुछ घबराने की या इससे कोई इसको छुपाने की चीज नहीं है यह एक नैचरल प्रोसेस है जो हर महिला में होता है जो एक एज के बार शुरू होके पचास साल की एज तक चलता है और हर मंतली साइकल या महावारी जो है उससे घबराना और उसको छुपाना की बजाए आपको उसकी जो भी आपको उसके साथ की समस्या है उसका खुल के डिसकस करना अपने माबाप से और अगर रिक्वाइड हो तो डॉक्टर से करना कितना जी जी डॉक्टर गुंजिन मेरा सवाल पहला यही है कि डॉक्टर जो महिलाएं हैं और खासकर हम टीनेज गर्ल्स की बात करें तो अकसर पीरिट से जुड़ी परिशानियों के बारे में बात करने से ना कतराती हैं वो सोचती है कि अगर हम इस विशे पर किसी से बात सोचेगा इसके बारे में आपका क्या कहना है और सोच को पीछे छोड़कर पीरिट के बारे में बात करना कितना जरूरी आज के समय में पीरिट्स के बारे में बात करना उतना ही जरूरी है जितना हमारे पुराने जिसे कहते हैं कई पुराने ख्यालाथ है जो पीछे से चले आ रहे हैं उनको तोड़ना जहां पर यह बोला जाता है कि अगर किसी लड़की को पीरिड है तो वो अचार को हाथ में लगा सकती उसको नहाना बड़ा ज़रूरी है चाहे उसको रात को पीरेड आए चाहे उसको किसी भी जगह पे आए कहीं ट्रेन में आए तो उसको नहा के आना है अपने बाल दोना है एक अलग कमरे में अपने आपको रखना है और पीरेड क्या अगर कहीं दाग लग जाए तो उसको कैसे राइड्स का इतना इतना आप बच्चे को पहले से ही बोल दोगे की जिए आप असान भाष्ना में तोड़ा समझाएं कि फिण रिप्रॉडक्टिव सिस्टम और उसके पीरियेट्स का क्या प्रोसेस होता है तेकि यह कोई शर्म करने वाली बात नहीं है यह एक नॉर्मल साइकल है जो फीमेल है उसके अंदर जो यूटरस है जो गर्व है उसकी लाइनिंग जो है जिसको हम कह सकते हैं एंडोमेटरियम कहते हैं हमारी मेडिकल भाषा में वो हर साथ से बनती है और जड़ती है क्योंकि कुदरती ऐसे बनी है यूटरस में कि एग रिलीज होगा ओवरी में से उसके बाद में अगर तो प्रेगनेंसी होगी तो वही लाइनिंग जो है उसको पूरा पोशन देगी तापकि वह बच्चा ग्रों कर सके जिए अगर प्रेगन है नैच्रल साइकल की तरह पूरे महीने में जैसे होर्मन आएंगे वैसे 28 दिन होने के बाद में चार-पांच दिन में वही लाइनिंग जो शेड हो रही है जो ब्लीडिंग की तरह विद लाइनिंग निकल रही है जी आज हमारे जो अनहेल्दी लाइस्ट्राइल की वज़ सबसे ज्यादा पॉमन है जो आपने भी सुना होगा इस पीसी ओडी जो आज़कल काफी है पीसी ओडी कहलो पीसी वेस कहलो प्र वह एक लाइफस्टाइल डिसाॉडर है और जब हम लाइफस्टाइल डिसाॉडर बोलते हैं तो उसका मतलब यह की अपकी जिनरेशन कैसी है पिजा पास्ता वाली जनरेशन है, सारा टाइम वीडियो गेम्स खेलो, या मुबाइल पे लगे रहो, या फिर आप तीवी पे हो, आपकी कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं हो रही, प्लस आजकल बच्चों पर पढ़ाई का इतना प्रेशर है कि वो स्कूल से आते हैं, आक उसके आहार में कोई प्रोटीन जा रहा है, कोई हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं है, जिसमें खाने में सारा मीठा भी बहुत जादा है, इन सब चीजों का अफेक्ट कही ना कहीं आएगा, जिससे हॉर्मोन वेट गेन होगा, जिससे हॉर्मोन और जादा अपने जहां पर पर एक्ट करने की बजाए उनके फैट सेल्स पर एक्ट करने लग जाते हैं, जिसके वज़े से सारे साइकल लेट हो जाते हैं, साइकल लेट होने की वज़े से और वेट गेन होता है, और वेट गेन होने की वज़े से कईयों को कई बरी ऐसे लगता है, जैसे मूं पर काफी बाल आने शुरू हो गए और या फिर फिम्पल्स वगरा जादा होने लग गए या फिर कई बरी कई स्किन जो होती है वो डाख कर लादी हो जाती है लेकर हैं ने कंसीव होने में भी दिकते आती हैं तो यह PCOD एक कमन है जो रीजन है जिसमें साइकल हम कहेंगे कि प्रॉपरली आए जहतो है नहीं चल रहे हों और चीज little more allison होते हैं जिसको मरसॉली कहते हैं इंव भी दिल सकतें हैं कि उन मायाओं में जो हैं पीरिशित ज्यादा देर तक चल रहे हैं या बहुत ज्यादा ब्लिडिंग हो रहे है जिसके लिए कई बरी मिलाी बताती ही नहीं अपने घर कि मुझे जादा ब्लीडिंग हो जब तक कि हीमोगलोविन उनका 6-7 ग्राम ने हो जाता और वह बहुत कम जोर हो जाते हैं तब जाके वह पताल आते हैं क्योंकि वह जो आपने बोला के पीरेट की समस्या को आपस में अपने घर में बताना हाँ वह एक टैबू है डॉक्टर यह भी बताई है कि जिस तरह से पीरेट स्टार्टिंग में अबनॉर्मल होते तो आगे चलकर महिला को इंफर्टिलिटी की समस्या हो सकती है हां जी बिल्कुल PCOD वाली पेशन्स में इंफर्टिलिटी भी होगी क्योंकि जैसे ही अगर आपके साइकल रेगुलर है इसका मतलब यह है कि आपके अंडे सही बन रहे हैं अगर वो अंडे नहीं निकल रहे हैं यानि एग फॉर्मेशन नहीं है प्रॉपर तो डेफिनिटल करने में दिक्कत आई जी आज तो यह एक फैक्टर है जी जिस तरह से आजकल महिलाओं का अनहल्दी लाइफस्टाइल हो रहा है जिस तरह से आप कह रही है कि फिजिकली एक्टिविटी जो है वो कम हो रही है पर आजकल जो छोटे टीनेजर में जल्दी पीरिट्स आने की स जब एक्सराइज नहीं कर रहे हैं उनका वेट गेन हो रहा है तो उनको पीरिट जल्दी आने की संभावनाई बढ़ रही है हमारे पास कई बच्चे आ रहे हैं जिनके 8-9 साल पे पीरिट शुरू हो जा रहे हैं ऐसी कंडिशन में नुकसान यह है कि बच्चे की हाइट जो के लिए और बढ़ गई है जो माबाप के लिए एक समस्या है जी डॉक्टर यह बताए कि नाशनल फैमिली हैल्थ सर्वे के रिपोर्ट ने बताया है कि 15 से 24 साल की उमर की करीब 50 परसेंट में अभी भी महावारी के दौरान कपड़े का इस्तेमाल करते तो इसके बारे में अब क्या कहना चाहेंगी देखें अभी तो हमारे हां पर काफी अवेर्निस आगी है जैसे मेंस्ट्रोल हाइजीन डी जो हर साल मनाया जा रहा है उसमें सरकार की तरफ से बहुत कोशिशें हैं जिसमें सेनिटरी पैड दिये जा रहे हैं इंफेक्ट अभी आपने देखा है और उसकी बाद में जो दिक्कते महिलाई सहती है उसको पैड से कैसे सॉल्व किया जाता है तो डेफिनिटली बैटर हुआ है अभी भी हमारे लिए बहुत आगे जाना बाकी है बहुत अवेर्नेस लाना बाकी है बिलकुल डॉक्टर गुंजन यह भी बताए कि मैनृस्ट कि लोगों को पैड इतने यूज करने है पर कितनी देर करने कब बदलने है और क्या क्या उस टैम अपने साथ में सफाइय रखना है वह सब चीजिए कोई इतना एक्सपलें नहीं करता है जो प्र है बारा घंटे में तो बदलना ही बदलना है अगर वह चाहें पूरा भरे य यह वाले जो वाशिज आते हैं, यह ज़रूरी नहीं है, कि आपको इनके इस्तेमाल करना है, बेसिकली आपको अपने आपको हाईजी में साफ सफाई का ध्यान रखना है, जैसे अब जब नहा रहे हैं, तो अपने आपको प्रॉपरली कृइन करें, अगर आपको लग रहा है कि आपके अंडर्वेर खराब हो रहे हैं तो आप उसको जल्दी चेंज करिए यह कुछ प्रिकॉशन्स हैं जो आपको ध्यान रखने पर अगर सेम टाइम ओवर क्लीन नहीं करना है ओवर क्लीन करने में हम बहुत बार हेल्दी बैक्टीरिया भी लूज आउट कर जाते हैं और बहुत पेशेंट हमारे पास में फंगल इंफेक्शन की वज़ा से आजाते हैं जो यह बैलेंस है जो ध्यान रखना है जी पीरेट से जोड़े काफी सारे मिट्स भी हैं इसमें कहते हैं कि नॉर्मल एक्टिविटीज ना करें यह भी कहते हैं कि एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए आज का लड़ीका जिमिंग बहुत कर रही हैं तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं कि यह बाते कितनी फैक्ट्फुल हैं लेकिए मैंने तो आपको भी यही बोला कि पीरेट होना इस नॉर्मल थिंग बिल्कुल एक नॉर्मल है फीमिल में और इससे हम मेरे साब से जो फीमिल से हैं वो मेल से जादा स्ट्रॉंगर सेक्स है क्योंकि वो अपने साथ साथ में अपने घर को भी बैलन्स करती हैं तो हम यह बोलके कि पीरेट के चार पांच दिन जो हैं अभी घर रहें यह मत करें हम अपने आपको भी कमजोर कर रहें और अपने घर में बैटी महिलाओं को भी कमजोर कर रहें उनको जो दिखते हैं उसका उन सब का हल है बस उनको उस टाइम पे जाकर डॉक्टर से बात करनी है कि मुझे ये दिखते हैं उसके इलावा वो एरोबिक्स कर सकती है एक्सरसाइज कर सकती है इंफेक्ट टैंपून्स स्विमिंग कर सकती है जो और कोई ऐसी चीज में जिससे इसके अंदर उनको कोई चीक्ति रुकावट रहे अगर दर्द है तो दर्द का इलाज है ब्लीडिं संबन बनाई जाने के शक को लेकर हत्या कर दी जबकि लड़की को पहली बार पीरेट्स हुए थे और शक्स की उमर 30 साल बताई जा रही है तो पीरेट्स के बारे में लोगों को और साथी बच्चों को जागरुक करना आज के समय में कितना जरूरी हो जाता है जब हमारे बी हुझे हर साल में इस टाइम पेरिट में किस ना किसी स्कूल में जरूर जाती हूँ और स्कूल के बच्चों के साथ में मैं इंटराइक करती हूं इनके साथ में हम जो की 3rd 4th क्लास onward जिनको पीरेट्स के बारे में एक शुरुवाती जानकारी हम देते हैं कि वो इससे घबर जाए ना और इससे परिशान ना हो और एक कमफर्टेबल इंवार्मेंट स्कूल में क्रियेट करा जा रहा है और यह मैंने देखा यह इनिशेटिव काफी स्कूलों ने लेना शुरू कर दिया है इस पारे में ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसकी अवेरनेस हो और पत जाने के शक को लेकर तो ऐसे में सुसाइटी को भी जागरू करना एक बहुत बड़ी चुनोर्ती है हमारे सामने चली चातियों के मैक्समिम लोग आपका यह देखे और संझे कि यह एक नॉर्मल प्रोसेस है जिससे आपको किसी को भी अपने आपको कम समझने की जुरत ही है किसी भी फीमिल को और यह नॉर्मल जैसे भी मैनेज होगा उसके लिए तकनीके हैं जीसको यूह उसकर सकते हैं चाये नियुकर किसी अर्फ इसका चाये मैंस्टरल काप्स हो जाए मैंस्टरल अंडर्वयर भी आने लग एं कोई भी आपशिन में वह अपने आपको सेफ पील कर सकती है ताकि उनको यह डर नहीं रहे कि हमें दुकान से पैड लेने जाना है और दुकान वाला भी उसको काले लिपाफे में पैक करके देखे उनको एक शर्मिंदगी का हैसास ना हो बिल्कुल बिल्कुल आज भी शैन महीलाएं सेनिटी पैड्स खरीदने में हिच की जाती में तो जब पहले बार वहां पर किसी लड़की के पीरिट्स होते हैं कई कंट्री में वहां पर उसको वह सेलिब्रेट करते हैं कि इनके पीरिट्स शुरू हो गए तो यह अवेर्नेस अभी इंडिया में आनी बाकी है बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर यह भी बताई क्या प कि इस सना की डाइट लेनी चाहिए और किन चीजों से हमें परियस करना चाहिए लेकि पीरिट्स की समय के साथ में गुझन कुछ नहीं है उनको थ्रू आउट में ही अपनी डाइट में आयरन वाला खाना लेना लेना बिच खाना क्योंकि जब लीडिंग स्यादा हो तो आयर अगर रिक्वाइड हो लग रहा हो कि जैसे क्योंकि हम आप लेट करवाते हैं अगर कभी लग रहा हो कि कोई किसी बच्चे को जाता वीकनेस हो लिए थाकान जादा हो तो उसकी बड़ टेस जल्दी करवाय जाए और अगर रिक्वाइड हो तो इसको आरन सप्लिमेंट भी यह जाएं डाइट के लावा जी पर ऐसा कोई परेज नहीं जैसे मैंने आपको पहले का कोई खटा नहीं खाना कुछ छंडा नहीं खाना जो हम अपने बड़ों से सुझते हो अब अब्सली यहल्दी काय तो बेटर होगा क्योंकि अगर हैं नहीं खाएंगे तो वेट हमान होता है कहीं महिलाओं को तो ऐसे में दवाईयां लेना कितना सेसे साथ इक यह ऑर किसंटरीके से इसे व अपने दर्ध को कम कर सकती है हीट पेंट लगाकर भी कम कर सकती है पर दवाई अगर आपको ऐसा लगे कि आपको इतना दर्द है कि आप बेड से उठने ही सक रही हैं कोई काम नहीं कर पा रही हैं और वो दो-तिन दिन आपके लिए बहुत जादा तकलीफ वाले हो गए हैं तो उन केसे में दवाई लेने मे कोई हाम नहीं है आप दवाई कितनी ले लेंगी दो या तीन दिन आपको पीरेड हो रहे हैं और आपको डॉक्टर जो है बोलेगा जब आपको दर्द लगे तब लेनी है वो दवाई तो आप यहां मैक्समम एक दिन में तीन बार ले सकती हैं तो एक महीने में अगर आपने तीन चार बार अगर वो दवाई ली और जिसकी वज़े से आप अपने सारी रूटीन काम कर पा रहे हैं तो क्या बहतर है डॉक्टर मुझे यह भी बताई कि मैनुस्तल हाईजीन डे के मौके पर आप हमारे दर्शकों को क्या सला देना चाहेंगी मैं यह बोलना चाहूंगी गुण्जन के अपने आसपास, आपकी जितनी महलाएं हैं उनको जागरूप कीजेए चाहे वो आपके घर में आने वाली काम करने वाली हो चाहे आप जिस ओफिस में काम कर रहे हैं वहां की आपकी कॉलीग्स हो या फिर आपके आसपास के घर के आसपास रहने वाली बड़ी चोटी बच्ची सबको इसकी अवेरनेस कर रहा हैं कि इससे घबराने की कोई बात नही अगर बिदिनी शुरू होती है तो उसमें कोई दिक्कत लगात लगी है तो उसके लिए अपने आपको छुपाने के जुरत नहुंसके किसी से ना बताकर अपने आप अकेले सहने की जोरत नहीं है जितनी जागरूख महिलाएं होंगी उतना जागरूख हमारा समाज होगा बिलकुल डॉक्तर आपका बहुत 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 शुक्रिया मैंसा जुनने के लिए हमारे सभी सवालों के जवाब देने के लिए थांक यू सो मच डॉक्टर थांक यू और यहां पर इंडिया में कम होंगी उतने हम ज्यादा स्ट्रॉंग होंगे बिलकुल थांक यू सो मच डॉक्तर पीरेट्स के दौरान साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत जारा जरूरी है जैसा कि हमारे एक्सपर्ट ने भी आज बताया ध्यान रखे कि सैनेटरी नैपकिन को समय समय पर बदलते रहें सैनेटरी नैपकिन का सहीर तरीके से डिस्पोजल भी जरूरी है और अपने शरीर क हाईडर्ट रखने के लिए पानी पीते रहें अगर पीरिट्स के दौरान या फिर पीरिट्स से रिलेटिड कोई भी समस्य होती है तो हिचकिचाए बिना एक्सपर्ट से इसके बारे में जरूर बात करें आज के लिए बस इतना ही हम फिर हाजिर होंगे हैल से जुड़ी नई जानकारी के साथ अब तक आप देखते रहें टीवी नाइन डिजिटल